नमस्कार साथ यो गुरुकुल क्लासेज के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार दिख स्वागता हो अभिनत्र दोस्तों कल जो हमारी क्लास थी समिधान सबाब पर और जो हमने कल लास्ट पढ़ा था उससे आगे की हमारी क्लास रहेगी ठीक है दोस्तों तो देखे दोस्तों जो कल हम लोगों ने पढ़ा था वो पढ़ा था एक पार थोड़े सी जर्चा कर लेते हैं जो चीज हम लोगोंने कल पढ़ ले थी अब देखी दोस्तों कल हम लोगों ने पढ़ा था cabinet mission कौन सा मिशन पढ़ा था cabinet mission के बारे में पढ़ा था कि cabinet mission कितरे सदेशों का था भारत कब आया था 24 मार्च 1916 को ये भारत आया था अब देखे दोस्तों और इसके आधार पर जो सद्देशे संक्या निश्चित के गई थी थेंसो उननवेद्वे और यही सद्देशे संक्या निश्चित क्यों की गई थी इस पर भी हम लोगों ने चर्चा कर ली थे कि ब्रतेक 10 लागी जनसे क्या पर एक सदेशे का चुनाव किया गया था अब ये निर्वाचन किस तरीके से हुआ था तो हम लोगों ने चर्चा कि थी कि इनका जो चुनाव है आप रत्यक्षोप से हुआ था अब देखें दोस्तों और फिर हम लोगों ने चर्चा कि थी कि जो ये 300 गुनावची सदेशे संक्या इसको कितने भागों बाहाँ रखा था दो में एक दोसो बुराण प्लस चार और दूसरे दे तेराण और जो सदेशे अभ्लोगों ने चर्चा कि थी कौन से दे देसी रियासतों के थी ठीक है और जो जो इस देसी रियासतों के सदेशे थी ये कैसे थी बाहन वीते है यहां तक हम लोगों ने चड़शा कटी थी और यह जो सदस्य हैं यह ब्रिटीश प्रांथ थी और इन सदस्यों का जो ब्रिटीश प्रांथ की यह सदस्य थी यहनि कि कुल कितने दोसो चेनों सदस्य थी तो इन दोसों सदस्यों का किया गया था चुनना आओ यहनि कि निर्वाचित तो यह आप से पू entertaining जो शदस्य होंनिर्वाचित या मननीत AI च deck जो सदस्य थी वह मननीत भी थे और निर्वाचित ऑ मननीत कितने थे Seráवी और निर्वाचित इतने थे दो सो चिंदू सदे से और ये जो चार्ज था हम लोगों ने जल्चा की थी चेप कमिशनेट शैत्र के बारे में यानि कि केंदर्शासित परदेश जो वर्तवान में होते हैं उसी तरीके से चेप कमिशनेट प्रांद दे उन में से एक था जो हमारे राजस्तान में अजमेर मेरवाड़ा और दूसरा बुलुचिस्तान तीसरा कुर्ग जो कहां पड़ता है करनाटका में और चौता दिली तो यह जो चार थे चेप कमिशनेटर प्रांद तो यहां से जो बनने वाला क्यूशन है दो सो चिंदू सदेशों का चुना हुआ था किस तरीके से प् अब इनको मनोनित किन लोगों ने किया था आप लोगों को बता हैं देशी रिया से था अब देशी रिया से तो पर सासम किसका हुआ करता था राजा महाराजाओं का सासम हुआ करता था तो उन्ही राजा महाराजाओं का सासम हुआ करता था तो उन्ही राजा महाराजाओं क किन लोगों को भेजना है इसकी जो जिम्मेदारी हो राजा महराजाओं को ही सौंपी गए थे तो यहां तक हम लोगों ने पढ़िया तक तक किल की क्लास में अब देखे दोस्तो इससे आगे अब जो चुनाओ हुआ था समीधान सभा का चुनाओ समीधान सभा दोस्तों समीधान सभा का जो चुनाओ हुआ था समीधान सभा का चुनाओ वो किस तरीके से हुआ था आप्रत्यक्ष किस तरीके से हुआ था आप्रत्यक्ष और चुनाओ कब हुआ था जुलाई अगस्त 1906, जुलाई अगस्त 1906 को क्या हो था समिधान सभा चुनाओ अब देखे दोस्तों चुनाओ बाप प्रेटेक्स फिर हम से कही बार पूछ जाता है कि इसमें कौणगे उसको कितनी सीठे मिली थी मुस्लिम लिख को कितनी सीटे मिली है तो वो सारी चर्चा करते है तो देखे चुन्नाव में प्राप्त सीटे अगली हमारी हैडिंग कौन सी है कि चुन्नाव में प्राप्त सीटे कि इनको कितनी कितनी प्राप्त हुई उस पर चर्चा करते है देखे दोस्तों जो कॉंग्रेस थी भारती राष्ट्रियर कॉंग्रेस जिसके इस तापना 1865 से यह हूं के दारा के गए ती आम सब लोगों को पता हैं तो जो कॉंग्रेस थी इस कॉंग्रेस को जो सीटे मिली थी वो कितनी मिली थी इस सविदान सभा की चुना में 208 मिली थी कितनी सीटे मिली थी 208 पर अगला आता है मुस्लिम लीग और इस मुस्लिम लीग को जो सीटे मिली थी वो मिली थी 33 सीटे कितनी सीटे मिली थी 33 और कॉं अब देखें दोस्तों, इसके बाद कोछ एक निर्दली उमीदवार थे, हैने कि सुर्तंतर उमीदवार. तो जो स्वर्तंतर हैने कि निर्दली उमीदवार और छोटी बड़े और भी उमीदवार थे, तो उन सब को कुल मिला कर, ठीक है? स्वतंतर उमीदवार उन दोनों को मिला कर जो सीटे प्राप्त की गई थी वो कितनी सीटे प्राप्त की गई थी 15 सीटे प्राप्त कितनी सीटे तो दोस्तों यह था चुनाव का नतीजा और अब यह जो सीटे थी कही बार हमसे पूछ दे जाता है कि सविधान सभाम है, अब ये तो हम रटकेट्स ले जाते हैं कि कॉंग्रेस को 208 और मुस्लिम्दी को 33 तर सवतनतर उम्मीदार रहने कि निर्दली उम्मीदार थे, छोटे बड़े और भी दलते, तो उन से मिला कर कितने 15 सीजों सब को प्राप्त हुई थ कि हमें समिधान को रटना नहीं है, हमें समिधान को क्या करना, बहुत इस हरल तरिके से, आसानी से क्या करना है, समझना है, क्योंकि समझेंगे तो हमारे दिमार में हमेशा के लिए बैठ जाएगा, तो दोस्तों, यहां से पूछा जाता है, कि समिधान सभा में कुल महिलाई कितनी थी क्या पूचा जाता है समीधान सभा में समीधान सभा में महिलाओं की संख्या महिलाओं की संख्या तो याद रखे दोस्तों समीधान हमिदान सभा में महिलाओं की संग्या कितनी थी तो 15 अब ये तो दोस्तो था चुनाओं का नतीजा जो हमसे पुछा जाता है कि कॉंग्रेस को कितनी प्राप्त हुए मुस्लिम लीग को कितनी और अन्य दल को कितनी थी अब देखे दोस्तो जब ये चुनाओं के बाद चुनाओं के बाद समीधान सभा की बैट किसकी चर्चा की जाएक अब सवीदान सभा की बारे में चर्चा की जाएकए समिधान सबा की बैटक ठीक है दोस्ते अब लेके समिधान सबा की जो पहली बैटक है वो 9 December 1926 को थी कब हो थी? 9 December 1926 की यहनि कि समिधान सबा की प्रधम बैटक और यहां से दोस्तों कहीं बार क्यों समिधान सबा की जो प्रधम बैटक हो थी 9 December 1926 कब हो थी? 9 December 1926 को समिधान सबा की प्रधम बैटक हो थी अब दोस्तों यह जो समिधान सबा की पहली बैटक हो थी यह कौन से जगह होई थी तो समिधान सभा की पहली बैटक कहां पर होई थी दिल्ली कहां पर होई थी दोस्तों दिल्ली के अंदर समिधान सभा की पहली बैटक 9 दिसनवर 196 को होई थी फिर इस बैटक के अध्यक्ष कौन थी फिर हमसे क्या पूछा जाता है कि पहली बैटकी से पहली बैटकी के जो अध्यक्स थे उनका नाम था सर्चीदा नंदर सिना कौन थे दोस्तों सर्चीदा नंदर सिना को समिधान सभा की प्रधम बैटका अध्यक्स बनाएगा अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सची दानंद सीना को इस समिदान सभा की पहली बैटक का अध्यक्स क्यों बनाएगा। तो याद रिखें दोस्तों यह जो सची दानंद सीना थे यह सबसे क्या थे वरिष्ट थे। क्या थे? सबसे वरिष्ट दिने की सबसे बड़े थे। और सबसे बड़ों को अध्यक्स बना जाए। यह परणपर जो भारते समिदान में हैं वो फ्रांस से ली गए हैं। प्रांस से ली गए। अब देखें दोस्तों सची दानंद सीना को समिदान सभा की प्रतम बैटक का अध्यक्स बनाए गया। और जब इनको अध्यक्स बनाए गया सची दानंद सीना को। और अब बैष्ट को अध्यक्स बनाए यह जो परंपरा है भारते समिदान में कहां से ली गए हैं तो फ्रांस के समिदान से ली गए। आप लोगों को पता हैं जब भारते देश का समिदान बन रहा था तो लगवग 60 देशों का अउलोकन किया गया था भारते नेताओं की कितने देशों का लगवग 60 देशों का अउलोकन किया गया था अब देखे दोस्तों पिर आपसे यहां से एक अगला क्यूशन और उच्छा जाता हैं कि यह जो सचिदान ने सीना हैं अब देखो आपसे पूचा जाता कि समिदान सभा के अस्ताई अध्यक्ष कौन थे हैं य यदि आपसे पूचे कि समिदान सभा के अइस्ताई अध्यक्ष ते हैं तो जो अइस्ताई अध्यक्ष ते हो भी कौन थे हैं सचिदान अंदर सिना ही थे गई तो दोस्तों जो यह समिदान सभा की प्रत्थम बैठक में कुल कितने सदश्वों ने भाग लिया था तो कुल 200 सात सदश्वों ने भाग लिया था ए दो सो साथ सदैस्यों ने भाग लिया अब 200, 707 सदैस्यों ने भाग लिया और आपकी मन में यहां सद्रक्राइव कि कहीं गाइ आइड है वो यहाँ पर बताती है 211 सदैस्यों, कितने सदैस्यों बताती है 211 लेकिन आपको उस जंजट नहीं पड़ना है, आपको सिधा सयाद रखना है, कि समीदान सभा की प्रतम बैटक में को लर, 207 सदेशों ने भाग लिया था, तो आप को कि 390 थे तो उन में से सिर्फ 207 नहीं भाग लिया था, क्योंकि ये जो समीदान सभा की प्रतम बैटक थे, इसका मुस्लिम लिग ने क्या कर लिया था, बहिशकार कर लिया था, अब जब मुस्लिम लिग ने बहिशकार कर दिया, और इसके अलाओ जो देरान में सदेशी मनोनीत वाले थे, तो उन में से तो आदे राजा महराजाओं को ये भी बता नहीं था, कि हमें करना क्या है हमें करना क्या है किस तरीके से हम समिधान सभा में अपने परतिनीती को बेजें किसको बेजें और ये एक बात थी और दूसरे कि समिधान सभा से खुद को क्या रखना चाहते थे अलग रखना चाहते थे तो इस तरेके से वो त्यरहननुत, नहीं क्या कर दियाता था। बहिशकार कर दियाता। आप लुख NICK डिलयती है कि मुसलिम डिल जब 309 सदिय तो 19 से ज Argentina कैसा पूछेया था कि मुसलिम डिलये कि बःशकार के बाद सदिय से शंक्या तो याप बच जाते ऑ 200 निचनाना, इस चीज़े आप हमाई इस दोर से याद है अब दोसो साथ सदेशे आपको याद रखना कहीं सगा आपको 211 मिलें लेकिन उसमें आपको नहीं फस्ना है सिरब और सिरब आपको कितने याद रखने दोसो साथ सदेशे जिनों ने समिधान सभा की प्रत्थम बैटक में भाग लिया था फिर दोस्तो आपसे अद्यक्स तो आपको बता है सिर्चिनों नंग सीना फिर आपसे पूछा जाता है उपाद्यक्स क्या पूछा जाता है कि समिधान सभा की प्रत्थम बैटक के उपाद्यक्स कौन थे तो समिधान सभा की जो प्रत्थम बैटक थी इसके जो अद्यक्स थे देखें दोस्तों समिधान सभा की प्रत्व पैटक के अध्यक सजी रहन सीना जो और इसका यह देख सुझी दे और समिधान सभा की प्रत्व पैटक के उपा देख सेथी आज से पूछत है सी मुखर जी ठीक है अब दोस्तों इसके बाद जो अगली पैटक होती समिधान सभा क कि अगर्ट कि जो संभीदान सभा के अगले बैटक होती है वो पी 11 दिसम्बर यह पहले भ conquest के दो दिन बाद कि जो अगले दीयां makes अगों कर घूअ किंस बोल सकते हैं कि संभीदान सभा की तो संभीदान सभागी दूसरी मैं कर तो समिदान सभा की दूसरी बैटक थी, इस बैटक के अध्यक्स इसे बनाया गया था, तो इसको जो इसमें अध्यक्स बनाया गया था, वो डॉक्टर राजेंदर प्रशाद को बनाया, किसको बनाया था, डॉक्टर राजेंदर प्रशाद को अध्यक्स बनाया था, इस्थाई अर्थियक्स तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी कन्फूजन या कन्फूजन की स्थित्य से आपको दोर ही रहना है यदि इस्थाई पूचे तो डॉक्टर राजेंदर प्रशाद और यदि आप से अस्थाई पूच ले जाए तो सचिदनन्द सिन ही करणा है लेकीन वाँबर ऐसी गलती मत करना कि दिया आप से पूच्चाijn समिधान सभा की प्रथम बैठा किया है तो आपको करना सचिदनन्द सिन ही करना इनको नहीं करना ठीक है और दोस्तों इसके बाद समिधान सभा इस समिधान सभा के जो सम्मेधानिक सलाकार थे कई बार एक्जाम में पोच लियाता है किस सम्मेधान सबा के सम्मेधानिक सलाकार किसे न्यूक्त किया गया था तो जो सम्मेधान सबा के सलाकार है वो बना गया था B.N. राव को किसको बना गया था बी एन रावो अब ये बी एन राव कौन थे समिदान सभा के समिद हने कर सलाकार के रूप में बी एन राव को निम्द किया है फिर इसके बाद दोस्तों समिदान सभा की बैठक होती है 11 दिसम्बर के बाद वो होती है दुबारा दो दिन बाद यनि कि ग्यारण के बाद बोग दिन यनि कि 13 December कब होती हैं? 13 December 1936 अगली बैटर कब होती हैं? 13 December 1936 अब दोस्तों यहां से याद रखना आपको जो यह 13 December 1936 अब अधिक्स के बाद तो होगी नहीं क्योंकि इस तरहे जोप से अधिक्स किसे बना दिया गया था डॉक्टर आज रखना रखन्दर को तो तो 13 December 1936 को क्या किया गया था? उदेषय प्रस्ता हो फेस किया था सह्विदान में क्या किया गया था? उदेषय प्रस्ता फेस किया गया अब दोस्तों यह आप से पोच्छे जाए कि सविधान सभा में उदेश्य प्रस्ताव कब प्रस्तूत किया गया या कब पेस किया गया था आपका अंसर क्या होगा 13 December 1946 सविधान सभा में उदेश्य प्रस्ताव क्या किया गया था पेस किया गया था पंडित जवहार लाल नहरों के पर अब यह उदेशी प्रस्ताव तो देखे दोस्तों यह जो उदेशी प्रस्ताव उदेशी प्रस्ताव लिखा गया था कि जो समिधान सभा है वो क्या करेगी समिधान का निर्मान करेगी जो भारत को क्या बनाएगी इसी के अलावा भारत के अंतर जो प्रसाशन की जो प्रसाशन चलाएगा वो किसके दोरा निर्दार्ण किया जाएगा प्रसाशन का तो समिधान के दोरा इस तरीके से बाते लिखे गए थी, जो सारे के सारी संप्रभुता जैसी बाते लिखे गए थी, सामाज एक न्याय की, वो सारी उदे से प्रस्तावन लिखे गए थी, और वही बाते जो भारते समिधान की प्रस्तावना है, उसे में लिखे गए थी, तो तो इसलिए कई बार हम से पोस्ट लेाता है कि भारते समिधान की प्रस्तावना को या भारते समिधान की प्रस्तावना का आदार किसे माना जाता है तो भारते समिधान की जो प्रस्तावना है उसे प्रस्तावना का आदार किसे माना जाता है उदेश्य प्रस्तावना का आदार बहुत ही महत्पून क्यूशन है कि भारते समिधान की प्रस्तावना का अधार किसे माना जाता है उदेशी प्रस्ताव और दोस्तों यहां से ऐसा पूछ सकते आप से कि भारते प्रस्तावना का अप्रतेक्स रूप से लेखक कौन है भार्ते समिधान का अप्रत्यक्स रूप से लेखक कौन है तो आपको याद रखना आप ये पूछ रहा है कि भार्ते समिधान की जो प्रस्ताम उसका अप्रत्यक्स रूप से लेखक तो हमें समझना होगा कि प्रस्तावना का आधाय किसे माना गया है उदेशे प्रस्ताव को और उदेशे प्रस्ताव किसने प्रस्तूत किया था पंडित जवारलालेर। तो प्रस्तामना का अपर्टेक्स लेखक किसे माना जाता है पंडित जवहारलाल नेहरू को इक्या माना जाता है उदेशे पंडित जवहारलाल नेहरू को इक्या माना जाता है उदेशे पंडित जवहारलाल नेहरू को इक्या माना जाता है उदेशे पंडित जवहारलाल नेह कारियों को करने के लिए कहीं समीतियों का अगठन किया था तो उनमेंसे कुछ एक समीतिया जो मुखी रूप से हम लोगों को याद रखनी चाहिए तो समीदान सभा की समीतिया समीदान सभा की समीतिया यह जो समीदान सभा की समीतिया है तो उनमें सबसे पहली एक समीतिया आपको याद रखनी है समसक्ति समीति अब ये संक्ति समीति है तो इसके अदिक्स कौन थे और दूसरी संक्य समीदान समीति दोस्तों संग सकते समिती और संग्य समिधान समिती यदि हमसे पूछे कि इन दोनों के अध्यक्स कौन थे संग सकते समिती और संग्य समिधान समिती तो इनके जो अध्यक्स थे वो थे जवालाल नहरू थे कौन थे इनके अध्यक्स जवार लाल नहरूते संसक्ते समिति और संगे समितान समिति इन दोनों के जो अध्यक्स थे वो कौन थे पंडि जवार लाल नहरूते पिर इसके बाद एक समिति आपको याद रखनी है प्रांतिय समिधा समिति और अगले जो समिति है वो आपको याद रखनी है सलाकार या परामर्स दाता समिति क्योंकि सलाकार के परामर्स देना भी कहते है तो यह की चीज़ है ठीके दोस्तों तो यह सलाकार समिति और प्रांतिय समिधान समिति इन दोनों के जो अध्यक्स थे वो थे सर्दार पटे, सर्दार वल्ले भाई पटे इन दोनों समीतियों के उनको क्या बनाय गया था अध्यक्स बनाय गया था प्रांते समिदान समीति और सलागार समीति इनके क्या अध्यक्स किसे बनाय गया था सर्दार वुले बाई पटेल को इनका अधियर्स बनाए गया अधिय की दोस्तों अगली हैं संचालन समीति और संचालन समीति के जो अधियर्स है वो है डॉक्टर राजेंदर प्रशाद को बना गया था डॉक्टर राजेंदर प्रशाद को संचालन समीति का अधियर्स बनाए गया था अब देखे दोस्तों सामिदान सभ़ा के अंदर एक संचालन समीति और जोसी कारियद संचालन समीति अब डोनों में यदि आप से संचालन समीति का पूछे तब आपको अपसे देना डॉक्टर राजेंदर पर साथ संचालन समीति के क्या थे अध्यक्स थे पर यदि आपसे पूछे कि कारिय संचालन समीति के अध्यक्स कौन थे कारिय संचालन समेठे तो इनिके जो अधियास थे उंका नाम था के एम मुंशी करनीय लाल एक माण के लाल एक मुंशी थे ठीक है तो यहां पर दोस्तों आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की वाद है तो यह कुछ एक समीति थी जो सभीदान सभा से समधिता लोगों को याद रखना कि समीतियों को सुचा रोप से करने के लिए विबिन परकार के कारियों को कुछ एक समीतियों का क्या किया गया था क्या गया थे जिनके अधिक्सकु लेकर आक से कहँ हए बार की उसना पोचते जाता है, फिर समितियों में एक प्रार्योप समिति जिसके बारे में कहीं कुछ जाता तो बहुती मैंत्वून समीति है प्रारोप समेति कौन से समिति प्रारोप समीति प्रारोग लोग दोसों इस सर्थ प्रारोग समेथी को ड्राफ्टिंग कमिटी भी कहा जाता है इसका दोसर नाम क्या है ड्राफ्टिंग कमिटी और यए इसका अग्ला नाम कौह राता पांडूलेखन समीथी कौन सी समीथी जाता है यदि आपसे पूछे कि प्रारोग समीथी ड्राफ्टिंग कमिटी आप पान्डूलेखन समीथी तिनों क्या है ये की नाम है तो आपको conclusion करने लिए डिया आपको प्रारूप का पता हैं और आपको बोल दे की पाढ़ू लेकर समिति के आदेक्स कौन दे तो आपको इसे पोड सी कुछ है कर यार एक ना आदेखो ये जो प्रारूप समिति थे इस प्रारूप समिति की जो स्थाबना है प्रारूप समिती की इस्तावना इस प्रारूप समिती की जो इस्तावना है वो 29 अगस्त 1907 की गई थी कट की गई थी 29 अगस्त 1907 को प्रारूप समिती ड्राप श्रिंग कमिटे पांडूर एकन समिती इसकी क्या की गई थी इस्तावना की गई थी पर अकली चीज कि प्रारुम समीति के अध्यक्स तो वो थे डॉक्टर भीम राव अंबेड़कर कौझंते दोस्तों? डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर और डॉक्तर भीम रा Опहाद को प्रालूप समीती डाप्टिंग कमिटी या पान्डुलिक क्वष्ष्ष्ष्ष्ष由 है अध्यक्स बनाई ग्या था पिर यह जो प्राहूप सम्वीती ती अगला के उसने हम से पूछा राता कि प्रारुप समिति में कुल कितने सदश्यों थे। प्रारुप समिति में कुल कितने सदश्यों थे। तो प्रारुप समिति में एक अध्यक्स था और अध्यक्स के अलाव अच्छे अन्य सदश्यों थे। तो कुल कितने सदेशे हो गई, साथ सदेशे, समझ जबाद, कि प्रारू समीती कि स्ताफना 29 अगस्त 1947 को और इसके अध्यक्स डॉक्टर भीमराव अम्बेट करते हैं, और सदेशे कितने थे, साथ सदेश, कितने साथ, जिसमें एक अध्यक्स और छे अन्य थे, तो अध्यक्स कौन थे, डॉक्टर भीमराव, अम्बेट कर, मेरह मुचें चर्चा करते हैं, तोड़ी सी घमराव, अम्बेट कर क्यों यहां से और संपोस जाता है, क्योंकि सर्क्र leidhan की पिता जो कियलाते हैं, पिता-मा göreलाते हैं, तो दोश्डों, डॉक्टर भीमराव, अम्बेट कर का जो सब से पहले चुनाव हुआ था, यह लियंग इन्हों прошमिई जिता था उन्हां को सिह साथ रुनुे जिता था वो जहां से जिता था बंगार से जिता था मुस्लिम डेके, सहाईता से और इन्हों को जिस से जिता था, paganist जिस सहतर से डॉक्टर भीमराव अमेड करने चुनाव लड़ा था वो सहतर पौरी पाकिस्तान में चला गया था जब वो सहतर पौरी पाकिस्तान में चला गया था तो वहां से चुनाव भीमराव अमेड करने चेता था उसको क्या कर दिया था रद कर दिया था जब उनको रद कर दिया था अब देखिए पे डॉक्टर राजिन ने प्रशाद ने कहा था कि डॉक्टर भीमरा मुवेट करका हमारे सविधान सभा में सामील होना बहुत ही महतवपून है इनके बिना कुछ भी नहीं हो सकता तब इनको जो चुनाव यह निक समिठान सभा में सामील किया गया था बहुत ही महतवपून के उसने याद अपना दोस्तों कहीं बार हमसे पोच जाता कि डॉक्टर भीमराम व्वेट करक हो समिठान सभा में कहासे सम्मिलीत किया गया था था? तो याद रखना आपको बंबई से समितान सभा में सदेशे की रोप में सम्मिली तो यह ते कौन डॉक्टर भीम राओ अम्बेट गज़र की चुना विनों नहीं कहां से जीता था बंगा से जीता था लेकिन भारत पाक जो इबाजन योज नंती तीन जून 1997 से उसके बाद यह चैतर कहां चला गया था पूरी पाकिस्ताने अब दोस्तों इसके बाद यह चैस दिसी हैं उनके नाम आप लोगों को या रखना कहीं पार रख एक्जाम्य पोश्ट लिया था तो दोस्तों हम चर्चा करते हैं चैसा अश्डशियों में जो सबसे पहले शडशिय हैं उनका नाम एन गोपाला स्वामी आयंगर दोसे दे कुरश्णा स्वामे आयर तेसे दे सेयद मुहम्मद अब्दुल्ला चौते सदेशे दे के एम मुंसी पांचे सदेशे का नाम एन माधवराय एन माधवराय और जो छटे सदेशे थे उनका नाम था टीटी कृष्णा माचार अब दोस्तो आप लोग याद रखना कि अध्यक्स्तो कौन थे डॉक्टर भीमरा अमेड दुरिंकी अलाव ये छे अन्ये सदेशे थे जो पुल मिला कर कितने हो जाते हैं सदेशे और देखो दोस्तों यहाँ से आपको किस टाइप क्यूशन पूछा जाएगा कि प्रारूप समिती में एक मात्र मुस्लिम सदशे कौन थे मोहमद सदूला ये क्या आते हैं समिधान की जो प्रारूप समिती थे उसमें एक मात्र Muslim सथे ठैक है प्रारोर समिति में में एक मातर मुस्लिम सदे से कौन थे सेय महम्मद अब्दुल्ला थे पर यह आपसे मेरी कि प्रारोर समिति में firefight में Congress के वैसे देखा जाए so Congress के सारे के सारे सबusta Congress की थे लेकिन के अंधम उसी सासे वरिष्ट सदिष्य थेивать किसके ते कांगोेश की किसके सदिषए थे तोंगो चे तोंगोज हैं यह कांगोज पूछे गेटा आप दोन और किनार है अम खुछ रहे हैं ठील-प्रारूंड संपिती में कांगोनितों सदिष्शन तो यह चो कौन थे क्या सामें, पूछे गयर हो सकता वाप, इसमें पूछा जैता आप लोग याद रहें, अगर दोस्तों, प्रारूप समिती थी, यनि कि प्रारूप बना दे गया था समिधान का, कि समिधान का प्रारूप किस तरीके से होगा, किस तरीके से नहीं होगा, तो वो सारी चर्चा बन गया ता तो फिर समिध्धान का क्या किया गया था वाचन किया गया समिध्धान का क्या हमारी हेड़ी ने समिधान का वाचन तो समिधान का वाचन कितनी बार किया गया था तीन बार अब देखे दोस्तों समिधान का पहला वाचन जो समिधान था उसका पहला वाचन चार नवेंबर 1948 से नो नवेंबर उनिसो अटालिस तो समिधान सभा का पहला वाचन समिधान सभा का पहला वाचन कितने दी चला था पांच दिन पर इसके बार आता है समिधान सभा का दूसरा वाचन दोस्दों समितान सबा का जो दूसरा वाचिन किया गया था वो सुरू हुआ था 15 नवेंबर 19-48 से ये प्रादम हुआ था और 17 अक्टूबर 17 सित्यमबर 19 19-49 15 नवेंबर 19-48 से प्रादम हुआ था 17 सित्यमबर 19-49 को क्या हुआ था खता यति आपसे पूच जाए कि समितान सबा का जो सबसे लंबा चलने वाला वाचिन कौन सा था तो समितान सबा का कौन सा वाचिन तूसरा वाचिन था जो सबसे लंबा आप देखिसकते 15 नवेंबर 19-47 नवेंबर 19-49 आपको बते ये काफी लंबा टाइम है तो समितान सबा का लंबा चलने वाला कौन सा था दूसरा वाचिन इसके बाद आता है समितान सबा का तीसरा वाचिन और वाचिन का था दोस्त आप से बते होगा पढ़ना ठीक है तो जो तीसरा सुरू हुआ था 14 नवेंबर 1990 से 26 नवेंबर 1990 यह थीन वाचिन होए थे समितान सबा का एक बार वापस देखे जार नवेंबर 1948 से 9 नवेंबर 1998 के मद्या है 15 नवेंबर 1948 से 17 सितम्बर 1990 और तीसरा वाचिन 14 नवेंबर 29 नवेंबर 1990 के मद्या और यह जो 26 नवेंबर 1950 वाली डेट है बहुत ही मैत, आप लोगों को बता होगा भारत देश का जो समिदान है वो लागू तो 26 जिनवर 1950 के दिन होगता, लेकिन उसको पून exo जो बनकर कब तैयार हुआ था, आप क्या बता होगे, 26 नौबर 1950 को देश का समिदान बनकर क्या हो गया था तैयार हो गया था बनकर तैयार हुआ था लागू नहीं हुआ था लेकिन चपवेश नॉमबर उनिस्टो गूपचाज के दिए सम्मिधान आंसिक रूप से आंसिकर थोड़ा से तो देखें चपवेश नॉमबर उनिस्टो गूपचाज को सम्मिधान क्या हो गया था सम्मिधान को अंगी करत किया गया था अंगी करत किया गया था तो सम्मिधान को अंगी करत किया था यह निकी बनकर त्यार हो गया था 26 नॉमबर उनिस्टो गूपचास और इसी दिन सम्मिधान आंसिक रूप से लागई किया था समीधा आनसी क्रोफ से लागू किया गया था अब दोस्तो आनसी क्रोफ से यहने कि प crystalline के threats लागू किया गया तो मैसे थोड़ा सा कितना लागू किया गया था यहने कि कुछ न कुछ तो अंचैर लागू किये हुगे जो हमसे कही بعर एकजाम पूशे जाता कि निमन लिखित में से कौन सा अनुचेद 26 नॉमबर 1950 की दिन लाग हुआ था तो देखे दोस्तो जो अनसी ग्रूप से लाग हुआ तो उसमें कुल कितने अनुचेद लाग हुआ थे तो जो लाग हुआ देते अनुचेद वह आत्यान से देखना और अराम अराम से देखना एक दुबार देखना आपको सारा का सारा याद हो जाए अनुचेद पांच अनुचेद जे साथ आट नौ अनुचेद साथ 324 364 367 39 388 388 इसके बाद अबला है 301 302 303 यह जो अनुचेत है यह किस दिन लागु होए थे 26 नौबर 1915 और इन सब अनुचेतों को जोड़कर जितने भी बाकी हैं अनुचेत वो कब लागु होए थे 26 जनौबर 1915 की दिन अब 26 जनौबर 1915 की क्यों रखा गया था आप लोगों को बता है अनुचेतों के जो लाहूर अदिवेशन था वो बहुत ही एध्यासिक महतों का दिन था क्योंकि उस दिन पौन शवराज की माम की गए थी और उसी दिन की महतों था को बढ़ाने के लिए 26 जनौबर 1915 की दिन देश का समीधान क्या कर दिया गया था लागों कर दिया गया और दोस्तों को बुल कितने यह जो 5 6 7 8 9 30 24 34 37 37 38 38 38 38 39 यह सारे आप निचे 26 नौबर 1950 को लागों किया गयता और इसके अलाओ जितने इस बाकिते वह सारे के सारे किसा अब किया गय थे 26 नौबर 1950 को दिन देश का समिधान लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को क्या किया गया था? समिधान लागू हुआ था देश का समिधान कब लागू किया गया था? 26 जनवर 1950 अब देखे अगली बाद दोस्तों आप से पूछा राता है कि समिधान सबा की अंतिम बैठक बहुत बाहर पूछावा क्यूसन है कि समिधान सबा की अंतिम बैठक कब हुई थी? जो समिधान सबा की अंतिम बैठक हुई थी वो हुई थी 24 जनवर 1950 परचास को, 24 जन्रवरी 1950 के दिन सभिधान सभा की अंतिम बैठा कर हुई थी, अब देखें दोस्तों, इसके बाद अगली चीज, कि 22 जुलाई इसके बाद अगली, कि 24 जन्रवरी 1950 के दिन ही, राष्ट्र गेत वर राष्ट्र गहन को अपनाय गया था, और समिधान को बनने में कुल कितना समय लगा था, तो आप लोग याद रखना, दो वर्स, 11 महा और 18 दिन का समय लगा था, पूरा समिधान बनने में, दो वर्स, 11 महा, 18 दिन का समय लगा था, ठीके दोस्तों, और समिधान लागो कब किया गया था, 26 जन्रव तो दोस्तों यदि अभी तक जो हमारा जो सविदान सभा का चैप्रिन हम लोगों ने कंप्लेट गये है दे उसमें आपको किसी तरीकी कोई समझे हो या आपको याद नहीं हो रहा है आपको पता नहीं चला हो तो आप कमेंट करके बता सके दि हमारी क्लास आपको अच्छी लाइक से और कमेंट ही हमारा क्या बढ़ाएंगे होस्ता बढ़ाएंगे प्लीज धन्यवाद